आज हमारा यह लॉंग डिविस सीरीज का पार्ट 4 है और हमारा क्वेशन है जो आपका fx है वो कितना है ? 2x की 3 माइनस 3x स्वाइर माइनस 17x प्लस 30 और जो आपका gx है वो कितना है ? x माइनस 2 मतलब इस equation को हमको x माइनस 2 से डिवाइड करना है चलू करना, स्टार्ट करते हैं, x-2 and the question is 2x की 3-3x square-17x plus 30, okay, तो देखू, 2x की 3 और x, x से x कैंसिल आउट हो है, x square आगे है, 2x square आगे, हमारा आगे 2x square, क्योंकि x-x cancel out हो गया था, तो x square बचा और यह 2x square, और यहाँ हो जाएगा, 2x की पार 3, minus sign के, cancel out कर दिया, minus 2 को अगर 2x से multiply करेंगे, minus 2 को यह उपर जो question दे रखा है, 2x square इसे multiply करेंगे, 2, 2 जा 4, minus 4x square, यहाँ गया, यहाँ sign change किया, यह वाला sign तो खतम हो जाता है, 4 आपका अब आया है, minus 4 plus 3, दोनों के साथ x है, वो मैं लिखने रही x square, तो x square का, तो x square उतर गया, minus 4 plus 3, sorry, plus 4 है, minus 3 है, तो आपके क्या आएगा, 1 आएगा, तो 1 हम लिखते नहीं है, तो खाले x square, minus 17x plus 30, अब देखो यह x और x square है, तो इसको आप वरबली कर सकते हो, क्या आएगा, x आएगा, तो plus x, plus x लिखेंगे, तो यह होगे x square, और x को अगर, अगर हमने x को x से multiply किया, तो यह होगे हमारा x square, अब यह 2 को अगर x से करेंगे, तो क्या होगा, minus 2x, plus x से multiply होगा, minus 2, यह minus 2 है, और यह x से multiply करेंगे, यह गयाएगा, minus 2x, तो यहाँ लिख दिया, हमने minus 2x, यह minus का sign cancel होगे, यह plus, plus minus, minus, 17, 15 आएगा, लेकिन sign देखो कौन सा आएगा, minus का sign आएगा, क्योंकि minus 17 is greater than 2, plus 30, बेटा मैंने आपको कई बार समझाया, जो sign यहाँ पर होगा, साइन स्टार्टिंग में होगा, सबसे पहले यहाँ तो वह sign पुट कर दो, और नहीं तो वही sign आता है, हमेशा, देखो कैसे, 15x divided by, यह minus 15x, x, x कर गया, तो minus 15x, means minus 15, तो x को multiply करा, minus 15 से minus 15x, और यह minus 2 को 15 से करा, minus 2 into minus 15, प्लस 30 हो जाएगा, क्योंकि multiply में कट जाते हैं, प्लस 30, अब यह minus का sign है, तो यह positive हो जाएगा, यह positive है negative हो जाएगा, यह हमारे sign omit हो जाएगा, यह हमारा cancel out हो जाएगा, तो हमारा जो question आया, वो यह आया, question यह है, आपका यह divisor है, यह dividend है, और यह आपका remainder हमारा कितना है, 0, ओके, इसी question को, same digit को, हम लोग x plus 3 से भी divide करेंगे, किस से करेंगे, x plus 3 से, ठीक है, अब देखो, इसको x plus 3 से करते हैं, same ही question है आपका, 2x की 3, minus 3x square, minus 17x plus 30, इसको किस से divide करना है, x plus 3 से कर रहे हैं, पहले हमने किस से क्या है, x minus 2 से क्या था, तो देखो, same ही method है, यह x है, 2x से, 2x की cube को, अगर x से divide करेंगे, क्या आएगा, x square आएगा, मतलब 2x square, तो यहाँ पर हम लिख देंगे, 2x square, तो यह होगे, 2x की power 3, cancel out होगे, 3 को अगर, आप 3x, 3 into 2x square को multiply करेंगे, 3, 2, 6, और 6x square, कितना होजएगा, 6x square, और sign कौन सा हैगा, positive, क्योंकि दोनों positive हैं, आपके, अब यह देखो, यहाँ sign change क्या है, यह तो इसके आगे plus था, और यह plus minus cancel out होगे, यह वाला हमारा plus का omit होगे, दोनों minus क्यों होगे, minus 3, minus 6, minus 3, minus 6, क्या होगा, आपका, minus 9, minus minus plus, but sign minus का आजाएगा, minus 9x square, minus 17x plus 30, आप देखो बच्चा, आपका क्या है, minus 9x square से, अगर x से करेंगे, तो क्या हैगा, x minus 9, minus 9x का आजाएगा, तो minus 9x, तो यह cancel out होगे, minus 9x square, यह minus था, यह omit होगे, plus minus, cancel out, अब 3 को का 9 से करोगे, 3, 9 जा, minus 3 into, sorry, 3 into minus 9x, तो इतना हैगा, 3, 9 जा, 27x, और sign कौन सा आजाएगा, minus का, तो 9 के आज़े, minus है, तो minus 27x, sign change क्या, plus का होगे, यानि, plus का 27 है, minus का 17 है, 27, minus 17, 10x आएगा, पॉजिटिव आएगा, 10x plus 30, आप देखो बीटा, 10x को अगर x से डिवाइट करना है हमें, तो यह x, x cancel out होगे, answer 10 बच रहेगा लिए, और sign कौन सा है, positive, तो plus 10 इधर लिख देंगे, और यह x का 10x, अगर 3 को 10 से multiply करेंगे, कितना है, अगर 3 10 जा 30, यह होगे, आपका 30, यह sign cancel out, यह question भी होगे आपका, चलते हैं, इसके third part की तरफ, इस equation को अब हम करेंगे, 2x minus 5 से, थोड़ा ध्यान से देखिएगा आप, अब factor बढ़ा हो गया, मतलब अब हमको जो divide करना है, वो थोड़ा line हमारा बढ़ा हो गया, देखो क्या है question, वही same ही question है, 2x की 3 minus 3x square minus 17x plus 30, आपका क्या है यहाँ पर, 2x की part 3, और यह एक है 2x, 2, एक x, x कट गिया, x की power 2 बचा, 2 से 2 कट गिया, तो कितना है, x की 2, तो यह होगे, 2x की power 3, यह minus से sign change करा, काट दिया, अब 5 को अगर इस x से multiply करते हैं, तो कितना आता है, 5x square, हर बार में आपको ऐसे करके सिखाती हो, अब आप बरबली करना शुरू किजे, 5 into x square, minus 5x square, minus 5x square, minus cosine cancel out हो जाएगा, positive हो जाएगा, क्यूंकि हो हम लोग subtraction में sign change करते हैं, plus 5 minus 3, plus 5 minus 3, 5 में से 3 है, 2 और positive 2 बचेगा आपका, तो 2x square, minus 17x, plus 30, अब देखो बीटा, 2x, और 2x square को 2x से करेंगे, हम लोग तो क्या हैगा हमारा, 2x है यहाँ पर, तो 2 से 2 cancel out हो गया, 1x बचा, तो यहाँ 1x लिखते हैं, और यह हो गया हमारा 2x square, अब 5 को x से करेंगे, तो कितना हैगा है, 5x हैगा, कितना हैगा, 5x, x से करेंगे, देखो, यह आपका यह minus 5 है, और यह x है, minus 5 into x, minus 5x हैगा, sign change करेंगे, plus हो जाएगा, cancel out हो, यह वाला sign, अब minus 17, और आपका plus 5 है, तो क्या आएगा, minus 12, plus minus, minus 12x, plus 30, आप देखो, आपका minus 12x है, इसको आपको 2x से काटना है, x से x पूरा cancel out होगे, 2, 6 है, 12, minus 6, तो यहाँ लिखेंगे, minus 6, 12x होगे, और 5 को, और 6 को multiply करेंगे, तो 5, 6 है, 30, 30 आएगा, आप देखो, दोनों में sign है, तो देखो, minus 5 into minus 6, minus से minus cancel out होगे, plus 30, आप देखो, बच्चा, यह minus का sign है, तो यह plus का होगा, sign change करेंगे, तो minus plus cancel out, यह minus का sign होगा, यह sign omit होगा, तो plus minus minus, तो इस बार भी हमारा इंदर कितना आगे, 0, ठीके, अभी हमने 3 questions कर लिए, 2 questions और करेंगे, अगला question है, C series का 4th question, 4th question है, x plus 2 से हमको divide करना है, जिसको x की 3 plus 13x square plus 32x plus 20, इसको divide करना है, देखो बच्चे, यह x की 3 है, इसको x से divide करना है, तो कितना बचा, x का 2 बचा, उसको हम यहां लिखेंगे, x का 2 यह x का 3, यह plus का है, तो यह minus का sign cancel out, अब इस 2 से अगर x को multiply करेंगे, तो कितना हैगा, 2x square है ना, 2 into x square, 2x square plus 2x square, यह minus करेंगे, यह sin omit हो जाएगा, 13 मेंसे 2 जाएगा, तो कितना बचेगा बचा, 11x square plus 32x plus 20, अब यह देखो, 11x square मेंसे, अगर आप x से काटेंगे, तो आपका 11x आएगा है आप, plus 11x, 11x square, अब 2, 11 जा, 22 होता है, दोनों positive है, तो sign का कोई problem ही नहीं है, और x, 22x, minus कट गया है, हमारे यह cancel out होगे, यहाँ minus का sign का 32 में से 22 होगे, 10x, sign positive हाएगा, because 32 is greater than 10, plus 20, अब x से बहुत इजी है, यह 10x है, और यह x है, cancel out करा तो 10 है, plus 10, यह होगे, आपका 10x, और 2, 10, 20, यह cancel out होगे, यह आपका आगे answer, 0, अब 5th part करेंगे, इसका last part करेंगे, and the last part of this question, of this series is, अभी हमने जिस question को x plus 2 से क्या है न, उसको अब हम x plus 10 से करेंगे, x plus 10, divided by x की 3, plus 13x square, plus 32x, plus 20, x plus 10 से करेंगे, x की 3 है, plus 13x square है, plus 32x है, plus 20, अब देखेंगे, यह x है, और x की 3 है, तो हमें कितना चाहिए, x की 2, तो यहाँ पर x की 2 लिख दिया हमने, x की 3, cancel out हो गया, 10 को अगर x से multiply करेंगे, तो कितना हैगा, 10x square, plus 10x square, plus minus minus, 13 में से 10 गया, तो कितना हैगा, 3x square, और sign कौन सा हैगा, plus का, क्योंकि 13 is greater than 10, plus 32x, plus 20, अब देखो बच्चा, x को 3x square को खतम करना है, ठीक है, x को, तो हम क्या करेंगे, 3x square, उपर लिखेंगे, x को नीचे लिखेंगे, तो क्या है, x, 3x, positive हैं दोनो, plus 3x, यह होगा, 3x square, minus, and cancel out, अब 10 को अगर 3 से करेंगे, 10, 3 जग 30, 30x, plus minus, minus, 32 में से 30 गया, 2x, plus 20, अब 2x को, अगर x को खतम करना है, तो क्या बच्चा, 2 बच्चा, तो यहां, plus 2, 2x, 10, 2, 20, यह भी cancel out हो गया, तो आख मतब इस से यह करेंगे, अब भी दिस इस अल फूर टोड़ीज, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, तो लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजे, थैंक यू, कीप प्रेक्टिसिंग बीटा,